हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Shiv coaching classes YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम चर्चा करने वाले बेलनाकार संधारित्र। तो दोस्तों, सबसे पहले चर्चा करेंगे रचना, इसके बाद व्यंजक। तो रचना के बारे में थोड़ा सा बता देना चाहते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर लिखा है, इसमें यहाँ पर दोस्तों हमने बनाया है ए और बी। इसमें ए और बी दो समाक्षी, मतलब एक ही अक्ष के दोस्तों दो खोखले बेलन है, दोनों के मध्य परावैद्युत माध्यम है और दोस्तों बी का संबंध पृथ्वीकृत है, यानी बी का संबंध पृथ्वी से कर दिया गया है। बस इतना ही लिखना रचना में। ए और बी दो, ए और बी दो समाक्षी खोखले बेलन है, दोनों के बीच परावैद्युत माध्यम भरा हुआ है और बी का संबंध पृथ्वी से है। ठीक है, बी का संबंध किससे दोस्तों? पृथ्वी से है। बस इतना ही आपको रचना में लिखना है। इसके बाद आपको शुरू करना है व्यंजक। व्यंजक में दोस्तों लिखना है कि जब आंतरिक बेलन ए को, जब आंतरिक बेलन ए को प्लस क्यू आवेश दिया जाता है तो बाहरी बेलन बी के आंतरिक भाग पर, मतलब समीपवर्ती तल पर माइनस क्यू आवेश और दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू आवेश उत्पन्न हो जाता है, प्रेरित हो जाता है। चूंकि बी का संबंध पृथ्वी से होता है, चूंकि बी का संबंध पृथ्वी से होता है, इसलिए उसका संपूर्ण आवेश प्लस क्यू आवेश पृथ्वी पर चला जाता है तथा माइनस क्यू आवेश शेष रहता है। कैपिटल ए मतलब आंतरिक खोखले की त्रिज्या स्मॉल ए और बाहरी खोखले बेलन की त्रिज्या स्मॉल बी है। ठीक है ना, इतना दोस्तों आपको रचना में लिखना, मतलब माना में लिखना है। क्या लिखना है? जब आंतरिक बेलन ए को प्लस क्यू आवेश दिया जाता है तो बी के आंतरिक भाग पर माइनस क्यू आवेश और बाहरी भाग पर प्लस क्यू आवेश प्रेरित हो जाता है। चूंकि बी का संबंध पृथ्वी से होता है, इसलिए इस पर प्रेरित प्लस क्यू आवेश पृथ्वी पर चला जाता है, माइनस क्यू आवेश शेष रह जाता है तथा माना आंतरिक बेलन की त्रिज्या स्मॉल ए और बाहरी बेलन की त्रिज्या स्मॉल बी है। तब दोस्तों यदि मैं बात करूं बेलनाकार, आप पढ़े होंगे गास के अनुप्रयोग से कि बेलनाकार, बेलनाकार भाग मतलब अनंत लंबाई में बेलनाकार भाग है और उस पर तीव्रता कितनी होती है दोस्तों, तो वहां पर मैंने बताया था, आप लोग यदि व्यंजक ना देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं। वहां पर होता है दोस्तों ई बराबर one upon two pi epsilon zero K into lambda upon R. यहाँ पर के दोस्तों, दोस्तों यहाँ पर के परावैद्युत माध्यम है, लैम्डा क्या है तो लैम्डा रेखीय आवेश घनत्व है, आर दोस्तों क्या है, आर है, आर दूरी है, मतलब आर दूरी पर कोई बिंदु है वहां पर कितनी तीव्रता लग रही है। ये दोस्तों आप वीडियो देखे होंगे तभी समझ में आएगी कहाँ से आया, नहीं तो सोचेंगे कि अपने मन से ही ले लिया, मैं अपने मन से नहीं लिया हूँ। ठीक है ना, कहने का मतलब दोस्तों, मतलब इस बेलन के किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इतनी होगी one upon two pi epsilon K lambda upon R, जहां लैम्डा क्या है, प्रति एकांक लंबाई पर आवेश की मात्रा है। ठीक है, अब आगे क्या करना दोस्तों, आवेश को बी से ए तक, मतलब यहां से यहां तक लाने में कितना विभवांतर होगा। दोस्तों विभवांतर क्या है, एक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य ही विभवांतर है। तो अब अपन पढ़ेंगे ए से बी के बीच कितना विभवांतर है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिख रखा है V equal minus, minus क्यों दोस्तों, क्योंकि आवेश को विद्युत क्षेत्र के विपरीत ले जाने में कार्य करना पड़ रहा है। अब बी से ए तक, बिंदु बी से ए तक ले जा रहे हैं आवेश को, बिंदु कहाँ से, बिंदु बी से ए तक।
ई इंटू डी आर, बल गुणे विस्थापन। यहाँ बल का मतलब तीव्रता है, कितना तीव्रता है, कितना बल लग रहा है, वही तीव्रता है ई, और विस्थापन कितना small D R, small D R. अब दोस्तों ई की वैल्यू रखना है आपको, ई की वैल्यू रख देंगे तो ये ई की वैल्यू रख दिया मैंने one upon two pi epsilon zero K upon into lambda upon R. अब इसमें से कांस्टेंट है जो उसे बाहर ले लेना है, तो यहाँ से लैम्डा और टू पाई एप्सिलॉन जीरो को कांस्टेंट है दोस्तों, तो मैंने बाहर ले लिया, देख लीजिए lambda upon two pi epsilon zero के मैंने क्या कर दिया, बाहर ले लिया। इतना आपको समझ में आ गया दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पर वन अपान आर बचा, वन अपान आर का समाकलन होता है दोस्तों लाग आर. यदि आप मैथ से हैं तो बिल्कुल आपको समझ में आया होगा समाकलन क्या होता है। वन अपान एक्स का लाग एक्स, लेकिन आर के सापेक्ष है तो वन अपान आर का लाग आर. अब दोस्तों यहाँ बी से ए है, यहाँ बी से ए है, तो पहले अपर लिमिट रखेंगे, जैसे V equal minus lambda upon two pi epsilon zero K log V A minus log V, इतना हो गया दोस्तों आपके पास। अब यदि बात करूँ इसको यदि चेंज करूँ तो ऋण यदि अंदर गुणा होता है दोस्तों तो कितना हो जाएगा, एक्चुअल में वैल्यू कितना हो जाएगा, lambda upon two pi epsilon zero K, अंदर कितना हो जाएगा दोस्तों, अंदर माइनस गुणा करेंगे log B minus log A. चलिए ये नहीं दिख रहा होगा, आगे करते हैं अपन। तो जैसे अब माइनस का गुणा करना दोस्तों तो v equal हो जाएगा माइनस तो lambda upon two pi epsilon zero into K, चिन्ह बदल जाएगा, ये प्लस हो जाएगा तो प्लस को पहले लिख देंगे लाग बी और माइनस लॉग ए। अब एक फार्मूला आप लॉग प्रॉपर्टी का पढ़े होंगे दोस्तों कि log m minus log n बराबर कितना होता है, तो two pi epsilon zero into K, ये होता है दोस्तों लॉग लॉग एम बटे एन मतलब बी बटे ए। इसको यदि सिस्टम से सेट कर दे तो two pi epsilon zero K into log V upon A, ये हो गया दोस्तों आपका क्या विभवांतर। विभवांतर तो आ गया, लेकिन विभवांतर से काम होने वाला नहीं है, हमको निकालना है धारिता। तो धारिता का फार्मूला होता है दोस्तों सी बराबर क्यू अपान भी। तो धारिता का फार्मूला दोस्तों कितना होता है, सी बराबर क्यू अपान भी। अब यहाँ क्यू का मतलब दोस्तों आवेश यानी लैम्डा बटे भी। यहाँ लैम्डा हम क्यों ले रहे हैं दोस्तों, क्योंकि प्रति एकांक लंबाई पर, प्रति एकांक लंबाई पर उपस्थित आवेश की मात्रा है। अब भी की वैल्यू रख देंगे तो लैम्डा अपान भी तो बहुत लंबा चौड़ा मान है तो रखना तो पड़ेगा ही, lambda upon two pi epsilon zero into K log V upon A. Lambda से लैम्डा कैंसिल और टू पाई एप्सिलॉन जीरो पूरा ऊपर चला जाएगा, नीचे बचेगा दोस्तों कितना, लाग बचेगा आपके पास और बी अपान ए। ये आ गया दोस्तों सी की वैल्यू।
ये आ गया सी की वैल्यू। अब दोस्तों यदि हम इसको लाख टेन में बदलना चाहें तो बदल सकते हैं। जैसे सी की वैल्यू आ गई दोस्तों आपके पास इतनी, अब इसको यदि लाख टेन में बदलना है तो लाख टेन बदलते समय याद रखना है आपको कि दोस्तों किसका गुणा हो जाता है, 2.303 का मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये लाग ई के जगह लाग टेन हो जाएगा और बी बटे ए बन जाएगा। अब दोस्तों यदि यदि वायु निर्वात के लिए के का मान एक हो तो सी का एक्चुअल में वैल्यू दो टू फाइव एप्सिलॉन जीरो लाग दोस्तों, ठीक है, लाग कितना हो जाएगा ई बी अपान ए, या इसको हम लाग टेन में बदलेंगे तो टू फाइव एप्सिलॉन जीरो अपान, ठीक है, कितना हो जाएगा two point three zero three log B upon A. यही दोस्तों आपका आंसर हो गया और इसी के लिए अपन क्या है फार्मूला निकाल रहे थे। तो ये दोस्तों थोड़ा सा वीडियो लंबा है लेकिन मज़ेदार है दोस्तों, यदि पूरा विधिवत आप समझे होंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। धारिता क्या था दोस्तों, तो किसका निकालना था, तो बेलनाकार संधारित्र की। जैसे यहाँ पर आप देख रहे होंगे चित्र है, इसका मैंने बताया आपको कि ए और बी दोस्तों दो बेलन है, एक की त्रिज्या स्मॉल ए है, बी की त्रिज्या स्मॉल बी है। ए पर प्लस क्यू आवेश दिया जाता है तो बी के पास वाले तल पर माइनस क्यू और दूर वाले तल पर प्लस क्यू आवेश उत्पन्न हो जाता है दोस्तों। तो इस प्रकार ये पूरा वीडियो का व्यंजक आप शुरू से अंत तक देखे होंगे तो अच्छा लगेगा। और इसके पहले मैं जानकारी बता देना चाहता हूँ कि मैं दोस्तों एक और दो चैप्टर बना रखा है, पूरा वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लें, क्रम से मिल जाएगा और पूरा कोर्स कवर कराऊंगा दोस्तों आपको, बिल्कुल आप चिंता ना करें, आप वीडियो को देखते रहें, बस हो गया। आप हमारे साथ जुड़े रहें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहें जिससे अधिक से अधिक लोगों को लाभ हो सके। ठीक है दोस्तों, तो अच्छा लगा हो तो लाइक भी करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और यदि नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होता रहे। ठीक है दोस्तों, तो फिर चलते हैं, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।